प्यारे दोस्तों, आज की इस क्लास में हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं UP police constable re exam 2024 के लिए Reasoning की एक महत्वपूर्ण क्लास। प्यारे दोस्तों, आज की इस क्लास में हम Reasoning का प्रैक्टिस सेट नंबर, तो आप पिछले पार्ट को भी जाकर के देखिएगा। UP Police Re-Exam से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पिछली क्लासेस में हमने कवर किए हैं। चलिए साथियों, बात करते हैं आज की इस Reasoning की क्लास के बारे में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न डिस्कस करेंगे। बोला गया है क्वेश्चन नंबर तेरह, क्लास की पहला प्रश्न आप सभी के सामने है। प्रश्न को जल्दी से पढ़ेंगे, बताएंगे। बोला नीचे दिए गए प्रश्न में तीसरी संख्या का चौथी संख्या से वही संबंध ज्ञात कीजिए जो पहली संख्या का दूसरी संख्या से है। तो दोस्तों हमें बताना है, सबसे पहले तो हमें दिया गया है कि अगर साथियों हमारा अनाज का जो संबंध है, अगर अनाज का संबंध भंडार से है, किससे है? भंडार से है, तो साथियों लकड़ी का संबंध किससे होगा ये बताना है दोस्त। किसके बारे में? लकड़ी के बारे में बताना है कि लकड़ी का संबंध किससे होगा। साथियों बहुत गौर से आप इस प्रश्न को समझेंगे, आपके एग्जाम के लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा। देखो बात करते हैं अनाज के बारे में। अनाज क्या है भैया? अनाज कुछ भी हो सकता है, गेहूं है, मटर है, चना है, राई है, जो है कुछ भी हो। लेकिन दोस्तों जब अनाज का हम संग्रहण करते हैं, यानी कि अनाज को इकट्ठा रखते हैं, तो वो क्या कहलाता है साथियों? भंडारण कहलाता है या फिर अनाज का भंडार कहलाता है। ठीक उसी प्रकार दोस्तों हम बात करते हैं लकड़ी की। लकड़ी को जब हम इकट्ठा रखते हैं, लकड़ी को भैया जब इकट्ठा रखते हैं तो ये गठरी कहलाती है। क्या कहलाती है? गठरी। ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। या फिर इसको अपने जुगाड़ की भाषा में बोलते हैं गट्ठर भी बोलते हैं कई लोग। ठीक है, क्या बोलते हैं? गट्ठर बोलते हैं, या फिर बोल देते हैं, क्या बोलते हैं, गट्ठा करके ऐसे कुछ बोल देते हैं। ठीक है, ये अपने देसी भाषा में, अपने गांव की जो आम बोलचाल भाषा है, जब हम लकड़ियों को एकत्रित करके बांधते हैं, उसके बाद सर पे रख करके घर लाते हैं, तो गट्ठर या गठरी या फिर गट्ठा ऐसे कुछ बोलते हैं, तो आप समझ लेंगे उसको। आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा, विकल्प नंबर बी आप सभी साथियों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, याद रखेंगे। देखो जब अनाज को हम एकत्रित करते हैं वो भंडारण कहलाता है, तो लकड़ी को एकत्रित करेंगे तो दोस्तों क्या कहलाएगा? गट्ठर या गठरी कहलाएगा। अगले प्रश्न में आइए, सेम सादृश्यता का प्रश्न आप सभी के सामने है। बोला है निम्नलिखित प्रश्न में सही संबंध ज्ञात कीजिए। प्रवाह का संबंध अगर साथियों नदी से है, उसने बोला है कि प्रवाह अगर संबंध बनाता है साथियों नदी से, तो ऐसा कौन सा विकल्प होगा जो स्थिर का संबंध बताएगा, स्थिर का संबंध बनेगा। तो प्यारे दोस्तों सबसे पहले तो ये समझो, अगर हम पानी के सापेक्ष लेते हैं, किसके सापेक्ष साथियों? अगर हम पानी के सापेक्ष लेते हैं तो बहता हुआ पानी यानी पानी का प्रवाह कहाँ पर होता है? नदी में होता है। तो ठीक है, स्थिर का भी अगर हम पानी के सापेक्ष लें, क्या नहर में पानी स्थिर होता है? दादा नहीं होता है। क्या धारा में पानी स्थिर होता है? नहीं होता है। क्या नदी में होता है? बिल्कुल नहीं होता है।
क्या दोस्तों कुंड में, क्या कुंड में पानी स्थिर होता है? हाँ सर, कुंड में पानी स्थिर होता है। तो इसका जो उत्तर बनेगा वो क्या बनेगा साथियों? कुंड बन जाएगा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन। ठीक है, कुंड में पानी कैसा हुआ, कैसा होता है? तो आप बोलेंगे सर इसमें रुका हुआ पानी होता है। नदी का पानी प्रवाह करता है जबकि कुंड का पानी कैसा होता है सर? स्थिर होता है। याद रखेंगे विकल्प नंबर डी को। चलिए अगले प्रश्न में, विकल्प नंबर सॉरी क्वेश्चन नंबर तीन आप सभी के सामने है, इसका भी सभी दोस्त उत्तर बताएंगे। बोला गया है निम्नलिखित प्रश्न में तीन विकल्प एक समान है जबकि एक अलग है। विषम को ज्ञात कीजिए, यहां पर विषम बताना है, ऐसा कौन सा विकल्प बनेगा जो हमारा विषम बन जाएगा। देखो विकल्प नंबर एक पणजी है, दो में यहाँ पर क्या है दोस्तों भोपाल, तीसरे में पुणे, चौथे में शिलोंग। तो साथियों अगर हम विषम ढूंढने जाएंगे तो पणजी क्या है भैया? गोवा की कैपिटल है। भोपाल क्या है? एमपी की सर कैपिटल है। पुणे क्या है सर? किसी की कैपिटल नहीं है, यानी किसी की राजधानी नहीं है। शिलोंग क्या है भैया? ये तो मेघालय की कैपिटल है। किसकी सर? मेघालय की कैपिटल है। तो उत्तर हमारा कैसे बनेगा भैया? विकल्प नंबर सी बनेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों पुणे आपकी कोई भी राजधानी नहीं है, जबकि अन्य तीन विकल्पों में क्या दे रखी हैं? राजधानी दे रखी है। पणजी हमारी गोवा की हो जाती है, मध्य प्रदेश की भोपाल हो जाती है, शिलोंग मेघालय की हो जाती है, जबकि पुणे तो किसी की राजधानी है ही नहीं। चलिए अगले प्रश्न में आ जाते हैं। अगला प्रश्न एक बहुत ही प्यारा सा शानदार सा प्रश्न है, इस प्रश्न का सभी साथी उत्तर बताएंगे। बोला है निम्नलिखित अक्षर श्रृंखला में लुप्त अक्षर ज्ञात कीजिए। यहां पर दोस्तों लुप्त अक्षर बताने हैं, तो सबसे पहले हम अक्षर श्रृंखला को थोड़ा बड़ा लिखने का प्रयास करेंगे। गौर से देखो, ए है, बी है, सी है, ए है। क्या है दोस्तों? गौर से देखेंगे, ए बी सी ए, फिर डैश है, उसके बाद में क्या है बी सी डबल ए, ठीक है, फिर बी है, उसके बाद फिर से डैश है, पर दोस्तों क्या है सी ए है, फिर डैश है दोस्तों डबल बी है, ठीक है, उसके बाद क्या है साथियों आगे देखेंगे तो सी है, फिर डैश है, फिर ए है, ठीक है। इस तरह से, इस तरह से हमें कुछ लेटर दे रखे हैं। तो ऐसे प्रश्न में आपको करना क्या होता है, जब भी ये प्रश्न हमें सॉल्व करना होगा तो हम क्या करेंगे सर, हम इसके टोटल पद काउंट करेंगे। गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह और उन्नीस। साथियों कुल कितने पद हैं? आप बोलेंगे सर यहाँ पर जो पद मिले हैं वो तो उन्नीस मिले हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, उन्नीस का क्या कर सकते हैं, अगर एक छोड़ दें तो अठारह, अठारह के पेयर बन सकते हैं छः गुणा तीन के या फिर तीन गुणा छः के, ऐसे भी तो बन सकते हैं। अगर हम एक छोड़ दें साथियों, अगर एक लास्ट का छोड़ देते हैं, ठीक है, लास्ट का छोड़ देते हैं तो तीन गुणा छः बना लो या छः गुणा तीन बना लो, ठीक है, तीन गुणा छः बना लो या छः गुणा तीन बना लो, बता दीजिए क्या बन जाएगा। इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब आप सभी बता सकते हैं।
देखिए साथियों, इस प्रश्न को एक बार गौर से देखो, एक बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है। इसको इस वाले लॉजिक से हम सॉल्व नहीं करेंगे, इसको हम समान पेयरों में बांटेंगे, लेकिन दोस्त उससे पहले एक जुगाड़ लगाएंगे। देखो लास्ट वाले को छोड़ देंगे, चूंकि हमें पता है कितने यहाँ पर लेटर हैं सर, 19 है, तो लास्ट वाले को छोड़ देंगे तो हमें 18 पता चलेंगे। कितने सर? 18 पता चलेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हम एक पेयर 3 का बनाएंगे और दूसरा पेयर 6 का बनाएंगे। एक पेयर 3 लेटरों का और दूसरा पेयर जो बनेगा वो 6 लेटरों का बनेगा, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो पेयर होगा वो साथियों कितने का बनेगा, 9 लेटरों का। एक बहुत ही प्यारा सा लॉजिक होगा साथियों, गौर से समझते रहना है, आप लोगों को गौर से समझते रहना है। यहां पर देखो ए बी सी 3 लेटर हैं। उसके बाद साथियों अगर गौर से देखेंगे तो हम इसको क्या double A B C double A कर सकते हैं। गौर से देखो, इसको हम कर सकते हैं double A B C double A, ठीक है। इस बात को याद रखेंगे। हमने क्या किया है, एक बार बैक कर देते हैं, ठीक है, पूरा का पूरा एक बार बैक कर देते हैं। यहाँ पर एक मिनट दादा, यहाँ पर क्या था, कितने लेटर थे सर, 6 लेटर थे, double A B C double A, ठीक है। इस तरह से यहाँ से कटा हुआ था। अब गौर से देखो, हमने कहा ए बी सी, इसके बाद दोस्तों इसको हमने किया double A double A B C double A, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद मैंने किया यहाँ पर double B C A double B, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। डबल ए डबल ए, एक मिनट मैंने कर क्या दिया, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई क्या, जल्दी से देखेंगे, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई लगता है, कुछ गड़बड़ हो गई यार, ठीक है। एक मिनट इसको एक बार फिर से देखते हैं, इसको एक बार फिर से देखते हैं। लास्ट वाला लेटर अगर हटाएंगे तो यहाँ पर क्या आ सकता है, यहाँ पर हमारा अगर हम फिल करें तो पहले 3 लेटर, उसके बाद में हम आगे के अगर 4 लेटर ले लें, उसके बाद साथियों हम अब की बार में 3 लिए, फिर 4 लिए, तो अगली बार में हम 5 लेटर काउंट कर लेंगे। कितने, 5 लेटर काउंट कर लेंगे, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। 5 के बाद क्या अगले 6 हो रहे हैं, हाँ भाई अगले 6 हो रहे हैं। गौर से देखो प्यारे दोस्तों, लॉजिक बन जाएगा। पहली बार में हमने कितने लेटर लिए हैं सर, 3 लेटर, ठीक है, एक मिनट, पहली बार में हमने लिए हैं 3 लेटर, दूसरी बार में लिए हैं 4 लेटर, अगली बार में लिए हैं 5 लेटर और अगली बार में लिए हैं 6 लेटर, ठीक है। इस तरह से देखो प्यारे साथियों हमारा लॉजिक बनेगा। यहां पर हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा ए बी सी हो जाएगा, ठीक है, ए बी सी हो जाएगा। उसके बाद यहां पर हो जाएगा डबल ए बी सी हो जाएगा और यहां पर डबल ए, एक मिनट फिर गड़बड़ हो गई क्या, डबल ए बी सी हो जाएगा, ठीक है, डबल ए बी सी हो गया। फिर हमारा double A double B C हो जाएगा, ठीक है, डबल ए डबल बी फिर सी, फिर एक बार में double A double B double C, इस तरह से। गौर से देखो प्यारे साथियों, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। देखो मैंने क्या किया, यहां पर मैंने ए बी सी रखा था, गौर से देख लो प्यारे दोस्तों, यहां पर मैंने पहले ए बी सी रखा था, मैंने क्या किया, पहला वाला लेटर डबल कर दिया, ठीक है, पहला वाला लेटर डबल डबल ए हो गया। उसके बाद में इसी का दूसरा वाला लेटर अगले में डबल कर दिया, तो हमारा पहला तो डबल था, फिर अगला वाला भी डबल हो गया।
इसके बाद में हमने इसी का तीसरा लेटर अगली लाइन में डबल कर दिया, तो इस तरह से एक लॉजिक बनेगा। और वो लॉजिक क्या होगा साथियों, ए बी सी पहली बार में, फिर डबल ए बी सी, फिर हो जाएगा double A double B C, फिर हो जाएगा double A double B double C, ठीक है, इस तरह से। और साथियों इसमें जो फिल करेंगे वो हम करेंगे ए बी ए सी, ठीक है, ए बी ए सी इसमें हम फिल करेंगे और A B A C fill करेंगे तो विकल्प नंबर देखो तीन में दे रखा है, यानी कि विकल्प नंबर सी में हमारा उत्तर आ जाएगा। साथियों इसको एक बार आप रिवर्स करके जरूर देखिएगा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमने पहले तीन लेटर लिए, फिर चार लिए, फिर पांच लिए, फिर छह, और लास्ट वाला हमने छोड़ दिया है, ठीक है दोस्त, इस बात को भी याद रखेंगे। अगले प्रश्न में आ जाइए। अगला प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग का एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको देखिए। बोला गया है एक सांकेतिक भाषा में माइंड को के जी एल बी लिखा जाता है, आर यू को ये लिखा जाता है, तो डायग्राम का कोड क्या होगा। तो दोस्तों माइंड को गौर से देखेंगे, एम तेरह पर होता है, एन सॉरी एम के बाद क्या है, आई, आई होता है नौ पर, एन होता है चौदह पर, डी होता है चार पर। इसको लिखा क्या गया है, तो बोलेंगे के मतलब सर ग्यारह पर और जी मतलब क्या सात पर, ठीक है, एक मिनट, जी कितने पर, सात पर। यहाँ पर देखेंगे आप लोग एल होता है बारह पर और यहाँ पर बी होता है दो पर, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद आगे चेक करो, आर्ग्यू लिखा गया है, ए एक पर होता है, आर अठारह पर होता है और उसके बाद जी सात पर होता है और उसके बाद देखेंगे यू आपका ट्वेंटी वन पर होता है और ई हमारा पाँच पर होता है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसे क्या लिखा है, तो बोलेंगे सर वाई हमारा पच्चीस लिखा गया है। क्या लिखा है दोस्त, हमने वाई लिखा है पच्चीस पर, सोलह पर पी लिखा है और यहाँ पर पाँच पर ई लिखा है, ठीक है, देखो वही लिखा है पूरा यहाँ पर Y P E S C, S हमारा कितने पर, उन्नीस पर हो जाएगा और सी कितने पर, तीन पर हो जाएगा। तो साथियों अगर आप गौर से देखेंगे तेरह में दो गया, नौ में दो गया, चौदह में दो गया, चार में दो गया, एक में दो गया, यानी कि एक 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 पर होता है। ए में अगर दो चला जाएगा तो वाई आएगा, मतलब घट करके। उसके बाद अठारह में दो गया, यहाँ भी दो गया, इक्कीस में दो गया और पाँच में दो गया। हमेशा क्या हो रहा है साथियों, आप बोलेंगे सर हमेशा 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 माइनस दो का लॉजिक चल रहा है। दोस्तों वही प्रयोग हम कहाँ पर करेंगे, डायग्राम में। डायग्राम को देखो, डी चार पर होता है, दो जाएगा तो बी से शुरुआत होनी चाहिए, भाई दो विकल्प गलत है। इसके बाद अंत का चेक कर लें क्या, अंत के तो दोनों बराबर दे रखे हैं, कहाँ से चेक करें, अंत का सेकंड, अंत का सेकंड चेक करेंगे तो देखो डायग्राम में ए आया है, ये देखो ये गौर से ये वाला ये ए आया है। ए में अभी देखा था हमने जब दो जाता था क्या आता है, पच्चीस आता है, यानी कि वाई आता है। तो सेकंड लास्ट पर वाई आना चाहिए, अंत में के होना चाहिए। सेकंड लास्ट पर वाई अंत में के, तो ये तो गलत हो गया विकल्प नंबर बी। उत्तर आएगा साथियों विकल्प नंबर एक, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। देखो डी में दो घटाएंगे तो बी बचेगा, आई में दो घटाएंगे तो जी बचेगा, तो बी जी हो गया। उसके बाद ए में दो घटाएंगे तो फिर से हमारा वाई बचेगा, और जी में दो घटाएंगे तो फिर हमारा ई बचेगा, और आगे जब आर में दो घटाएंगे तो क्या बचेगा, पी बचेगा। आगे दो देख लो दोस्तों वाई के हो जाएगा, ठीक है, इस तरह का हमारा उत्तर आएगा जो कि ए नंबर में दे रखा है।
अगले प्रश्न में आइए साथियों, क्वेश्चन नंबर हमारे पास छह है। बोला गया है दोस्तों यहाँ पर, यदि धूल को हवा कहा जाता है, हवा को आग कहा जाता है, आग को पानी कहा जाता है, पानी को रंग कहा जाता है, रंग को वारिस कहा जाता है, वारिस को धूल कहा जाता है, ठीक है, तो मछली कहाँ रहती है? भैया मछली कहाँ रहती है? पानी में रहती हैं। कहाँ पर? पानी में रहती हैं। प्रश्न में देखो पानी को क्या कहा गया है? पानी को रंग कहा जाता है। तो मछलियां कहाँ पर रहेंगी? According to option, according to प्रश्न, मछलियां कहाँ पर रहेंगी सर? रंग में। रंग में क्यों रहेंगी? अब आप बोलेंगे सर अभी होली चल रही थी, मछलियों ने हो सकता है लगा ली हो दो चार पैक, इसलिए वो अपने रंग में आ गई। अरे दादा ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है भाई। क्यों नहीं है? क्योंकि प्रश्न में उसने बोला है जो पानी है, पानी को क्या बोला है? रंग में है। तो भैया मछलियां कहाँ पर रहेंगी? रंग में रहेंगी, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। विकल्प नंबर सी आपका सही होगा। चलिए आ जाइए अगले प्रश्न में। एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सात। बोला गया है A B C D E F और जी एक गोलाकार मेज पर चारों ओर बैठकर कार्ड खेल रहे हैं। भाई कितने लड़के हैं? ए बी सी तीन, डी ई एफ छह और एक सात, यानी कि कितने लड़के हैं? एक गोलाकार मेज है, उसमें सात लड़के बैठे हैं। तो हम ऐसे तो किसी को बिठा नहीं सकते क्योंकि सात हैं। चलिए पहले को बिठा देते हैं यहाँ पर। उसने ये नहीं बताया कहाँ पर मुख किया है, तो हम सीधा अंदर की ओर मुख करवाएंगे, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद देखो पढ़ो पहली लाइन, पहली लाइन तो हमारी कंप्लीट हो गई। कितने लड़के हैं? चारों ओर बैठे हैं, सात लड़के कार्ड खेले। दूसरी लाइन पढ़ो, डी सी और ई का पड़ोसी नहीं है, छोड़ दो इस लाइन को। ए बी और सी का पड़ोसी है, इसको भी छोड़ दो, इसको भी छोड़ दो। आगे पढ़ो, डी सॉरी जी जो डी के बाएं और दूसरे स्थान पर है, जो डी नाम का शख्स है, डी जो कि, माफी चाहेंगे, जी जो कि डी के बाईं और दूसरे स्थान पर है, डी के बाईं और दूसरे स्थान पर, डी के बाईं और दूसरे पर, पहले पर दूसरे पर, डी के बाईं और दूसरे पर कौन है दादा? आप बोलेंगे जी। जी जो है डी के बाईं और दूसरे स्थान पर है। आगे बोला है ई और एफ का पड़ोसी है। दादा किस किस का पड़ोसी है? ई और एफ का पड़ोसी है। देखो हम दो कंडीशन बना सकते हैं, एक तो ई और एफ यहां पर आ सकते हैं, ठीक है, ई और एफ एक यहां पर आएगा, एक यहां पर आ सकता है ई और एफ, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद अब ये लाइनें देखो जो हमारी पीछे दे रखी थी, बोला है डी सी या डी जो है वो सी और ई का पड़ोसी नहीं है। दादा जो डी है वो सी और ई का पड़ोसी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एफ को हम ऊपर रख देंगे। कहां पर, गौर से देखो, एफ को हम यहां पर रख देंगे क्योंकि बोला है जो ई है, माफी चाहेंगे, जो ई है वो डी या सी का पड़ोसी नहीं है, जो ई है सॉरी जो डी है वो सी और ई का पड़ोसी नहीं है। तो हम यहां पर गौर से देखो, एफ को अगर यहां पर रख दें, चूंकि हमें पड़ोसी किसका नहीं बनाना, हमें पड़ोसी नहीं बनाना है साथियों ई का, किसको, डी को। और उसने बोला है जी के जो पड़ोसी है वो एफ और ई है, तो जी के पड़ोसी भी एफ और ई हो जाएंगे और हमारी बात ये भी सेटिस्फाइड हो जाएगी कि डी का पड़ोसी ई नहीं है।
उसके बाद बोला है, ये पहली लाइन की बात कर रहे थे अभी, ठीक है। उसके बाद उसने बोला है ए जो है बी और सी का पड़ोसी है। दादा जो ए नाम का शख्स है, जो ए नाम का, अगर मैं ए नाम के शख्स को यहाँ पर रखता हूं तो ये किस किस का पड़ोसी है? ये दादा एक बी का पड़ोसी है, किसका? एक बी का पड़ोसी है, एक सी का पड़ोसी है। गौर से देखो किस किस का पड़ोसी है, बी और सी का। देखो यहां पर गौर से देखो, पहली लाइन डी जो है सी और ई का पड़ोसी नहीं है। डी अगर सी ई का पड़ोसी नहीं है तो सी हमारा कहां पर आएगा? यहां पर। और शेष कौन था? बी बच रहा था, क्योंकि उसने बोला है जो ए है वो बी और सी का पड़ोसी है। ये देखो हमारा पूरा का पूरा सर्कल कंप्लीट हो चुका है, सारे के सारे लड़के बैठ चुके हैं। अब प्रश्न के अनुसार बोला है निम्नलिखित में से कौन सा सही है, यहां पर बताना है ऐसा कौन सा विकल्प है जो सही है। भाई इतनी सारी रामायण करने के बाद हमें बताना है कौन सा सही है। देखो बोला गया है ए नंबर में ए और डी के बीच में बी बैठा है। क्या ए और डी के बीच में बी बैठा है? आप बोलेंगे हाँ भैया यही सही हो गया। दादा ये तो हमारा पहला वाला ही सही हो गया, पहला वाला सही है, ठीक है। उसके बाद देखो एफ और जी के बीच में डी बैठा है, एफ और जी के बीच में भैया कोई नहीं बैठा है, तो दूसरी लाइन तो सैन्यन यानी सरासर गलत हो गई। यहां पर देखो जी के ठीक दाएं तरफ ई है, जी के ठीक दाएं तरफ कौन है भैया? एफ है, ये डी नहीं है, तो इसका मतलब ये भी गलत हो गया। जी के ठीक बाएं तरफ एफ है, जी के ठीक बाएं तरफ कौन है भैया? ई है, एफ तो है नहीं है, इसका मतलब ये भी गलत हो गया। अब उत्तर क्या बना सही? विकल्प नंबर ए। क्या बोला था? बोला था ए और डी के बीच में कौन बैठा है भैया? बी बैठा है। यही सही उत्तर है साथियों। उम्मीद करते हैं आपको ये प्रश्न समझ में आया होगा। साथियों एक बार इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और अपने मन से इस प्रश्न को हल करने का प्रयास कीजिए। जहां समझ में ना आए तो स्क्रीनशॉट से देखिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न में आते हैं। अगला प्रश्न डायरेक्शन और डिस्टेंस का। प्यारे साथियों बोला गया है एक व्यक्ति दक्षिण की ओर 30 मीटर चलता है, उसके बाद वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और 30 मीटर चलता है, फिर अपने साथियों बाईं ओर मुड़ता है, फिर 30 मीटर सॉरी फिर बाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। कह रहा है फिर से वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और 30 मीटर चलता है। अब वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है? तो साथियों सबसे पहले तो यह समझो, एक लड़का है दक्षिण की ओर चला है, मैं मान लेता हूं कोई लड़का यहां से चलना प्रारंभ करता है, ये लड़का है यहां से चलना प्रारंभ करता है, कहां पर गया भैया? दक्षिण की ओर गया। दूरी कितनी तय की है? 30 मीटर तय की है। उसके बाद बोला है फिर दाईं ओर मुड़ा है। अब भैया इसका मुख दक्षिण में है, अगर दाईं ओर मुड़ना चाहेगा तो कहां पर? पश्चिम में चला जाएगा। कहां पर जाएगा साथियों? पश्चिम में। और दूरी कितनी है? 30 मीटर। उसने ही बोल दिया है सवाल में 30 मीटर की दूरी फिर से तय करता है। कह रहा है अब फिर से वह अपने बाईं ओर मुड़कर 20 मीटर चलता है। अब दोस्तों बात ये फंस गई कि अभी इसका मुख पश्चिम में है, अब वो कहां पर मुड़ेगा? बाईं ओर मुड़ेगा, और बाईं ओर मुड़ने के लिए उसे दक्षिण में जाना पड़ेगा। और दूरी कितनी तय करेगा सर? यहां से दूरी तय करेगा 20 मीटर। कितनी तय करेगा? यहां से केवल और केवल 20 मीटर, क्योंकि बोला है बाईं ओर मुड़कर 20 मीटर चलता है। कह रहा है फिर से बाईं ओर मुड़ता है और 30 मीटर चलता है। अब साथियों इसका मुख फिर दक्षिण दिशा में हो गया, अब फिर से ये बाईं ओर मुड़ रहा है, मतलब यहां से फिर बाईं ओर मुड़ा, और ये दूरी इसने एक बार फिर से 30 मीटर तय की है।
अब दोस्तों उसने पूछा है वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है। प्रारंभिक स्थान कहां पर ये था, अब पहुंचा कहां पर है, यहां पर। दूरी कितनी है बता सकते हैं? हाँ सर बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं? यहां पर सबसे पहले तो हमारा एक आ जाएगा सीधा डॉट करके, तो 30 अगर ये है 30 ये भी हो जाएगी, सम्मुख भुजाएं समान है चूंकि एक आयत बन रहा है तो 20 ये हो जाएगी, ऊपर की 30 नीचे की 20, टोटल कितनी साथियों बोलेंगे 50। 50 मीटर की दूरी उसकी प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान के बीच की होगी, जो कि कहीं नहीं दे रखी है, गड़बड़ हो गई कहीं, लगता है कहीं गड़बड़ हो गई, कहीं नहीं दे रखी है, क्या गड़बड़ है दया, जल्दी से देखते हैं एक बार, एक बार फिर से देखो साथियों। उसने हमसे बोला था एक व्यक्ति, एक व्यक्ति दक्षिण की ओर 30 मीटर चलता है, दादा हमने 30 मीटर चलाया था, ठीक है। कह रहा दाईं ओर मुड़ता है, दक्षिण की ओर मुख है और दाईं ओर मुड़ेगा तो हमने बोला पश्चिम में चला जाएगा, दाईं ओर मुड़ता है 30 मीटर चलता है, फिर से पश्चिम में चला दिया। इसके बाद कह रहा है अब वह बाईं ओर मुड़ता है, देखो भाई इसका मुख पश्चिम दिशा में है और बाईं ओर मुड़ेगा तो उसे दक्षिण में जाना पड़ेगा, क्योंकि 20 मीटर चलता है उसने बोला बाईं ओर मुड़कर, तो हमने 20 मीटर चलवाया यहां पर, ठीक है। इसके बाद उसने बोला है, इसके बाद बोला है फिर से वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और 30 मीटर चलता है, भाई फिर से हमने इसको बाईं ओर मुड़ाया, 30 मीटर चलाया, ठीक है। अब कह रहा है प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर होगा, तो भैया मुझे पता है, क्या पता है सर, हमें ये पता है कि ये दूरी ऊपर की हमारी 30 थी, नीचे की हमारी 20 हो गई, कितनी हो गई टोटल दूरी अंत के बिंदु तक की, तो सर 50 ही तो होगी ना, 50 मीटर ही तो होगी। क्या हम कहीं पर गलती कर रहे हैं? अगर गलती कर रहे हैं तो मुझे बता दो कमेंट बॉक्स में, नहीं तो हमारा उत्तर 50 मीटर आएगा। कभी-कभी जिंदगी और सवाल के ऑप्शन भी गलत हो जाते हैं, ये तो हमें पता है, कहीं-कहीं नहीं मिलते ऑप्शन तो वो तो चलना तो पड़ता है ना, तो इस कारण ये तो बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। 20 मीटर इसका सही उत्तर आएगा। आइए अगले प्रश्न में प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न 9 नंबर का क्वेश्चन है, एक बहुत ही शानदार लाजवाब प्रश्न है। बताएंगे, बोला गया है निम्नलिखित चार अक्षर समूहों में तीन अक्षर समूह एक निश्चित तरीके से एक जैसे हैं, एक अलग है, अलग अक्षर समूह की पहचान कीजिए। तो कैसे करेंगे, दो देखो यहाँ पर लिखा है पी है, आर है, के है और आई है, ठीक है। इसके बाद क्या है, एस है, टी है, एच है और आई है। इसके बाद क्या है पर एल है, एन है, ओ है, एम है। इसके बाद दोस्तों सी है, ई है और क्या है, एक्स है और वी है। तो गौर से देखो साथियों, मैंने इसको इतना दूर दूर क्यों लिखा, क्योंकि इसका एक कारण है। वो कारण क्या है, इनकी अपोजिट, एक को छोड़ करके एक अपोजिट दे रखा है, गौर से देख लो। पी के मूवी मैंने बताई थी, या फिर इसी को कमला पसंद बोलते हैं। एक बताया था इंडियन रेलवे I R, एक हाई स्कूल बताया था एच एस, एक बताया था जी टी रोड। ओ हो हो, गड़बड़ हो गई। यहाँ पर आई के स्थान पर क्या आना चाहिए था, जी आना चाहिए था, इस कारण विकल्प नंबर 3 गलत हो सकता है। आगे देखो एल लव होता है, एल का एल ओ, एम एन का मन होता है, एम एन अपोजिट होता है, सी एक्स का 6 होता है, ये भी अपोजिट होता है, ई वी का इवनिंग होता है, ये भी अपोजिट होता है। तो दादा कौन सा अपोजिट नहीं है? आप बोलेंगे सर यहाँ पर टी है तो अगले स्थान पर जी आना चाहिए था, चूंकि आई आया है इस कारण विकल्प नंबर 3 क्या है, यही इसका विषम उत्तर है, याद रखेंगे। तो अगले प्रश्न में आ जाइए साथियों। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 10 है, चलिए पढ़ते हैं।
कह रहा है यदि अंडरटेकिंग शब्द को वर्णानुक्रम में विस्तृत किया जाए तो पुनर्गठन के बाद कौन सा वर्ण बीच में होगा? तो बिना किसी देरी के हम अंडरटेकिंग लिख लेते हैं, U N D E R, उसके बाद क्या है T A K I N G, ऐसा ही तो है ना। आप बोलेंगे अंडरटेकिंग, क्या हो जाएगा सर? अंडरटेकिंग हो गया। इसको क्या करना है वर्णानुक्रम में, यानी कि सबसे पहले कौन आएगा दादा? ए आएगा। उसके बाद क्या आएगा? बी है, नहीं है, सी है, नहीं है, डी है, हाँ है। ए के बाद डी हो गया, अंडर अंडर टेकिंग, डी के बाद ई हो जाएगा, ठीक है, अंडरटेकिंग, ठीक है। ई एक मिनट कहीं पर गड़बड़ कर रहे हैं हम, वर्णानुक्रम में व्यवस्थित पूछा है ना उसने, तो हम पहले पर ए को रखेंगे, उसके बाद हम दोस्तों डी को रखेंगे, डी के बाद ई को रखेंगे, ई के बाद एफ है नहीं तो जी को रखेंगे, उसके बाद एच नहीं है आई को रखेंगे, ठीक है, आई के बाद क्या है जे के, जे तो है नहीं, के को रखेंगे, उसके बाद क्या है एल, एल नहीं है, एन, एल के बाद एम, एम है नहीं है, एम के बाद एन है, हाँ सर एन है, अंडरटेकिंग, उसके बाद दो एन है तो एक और एन हो जाएगा, एन के बाद ओ है नहीं है, ओ के बाद पी है नहीं है, क्यू है हाँ नहीं है, आर है हाँ सर आर है, अंडर टे टी है टी है, किंग यू है यू, ठीक है, इस तरह से। तो ये सारे साथियों हमने यहाँ पर रख दिए, सारे के सारे लेटर रख दिए। बोला है पुनर्गठन, पुनर्गठन के बाद कौन सा वर्ड बीच में होगा, तो देखो साथियों चार यहाँ से उड़ाए, चार यहाँ से उड़ाए, एक यहाँ से, एक यहाँ से, कौन सा बीच में? के होगा बीच में। ये तो शायद हम प्रश्न करवाए हैं, ये तो रिपीट हो गया प्रश्न, ये तो अगर पिछली क्लासेस आपने देखे हैं ये प्रश्न तो करवाया है साथियों, तो आपका ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, माफी चाहेंगे क्वेश्चन नंबर दस, इसका उत्तर आएगा कि। अगले प्रश्न में आइए साथियों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर बढ़ते हैं, बोलते हैं, कह रहे हैं निम्नलिखित प्रश्न में पहली संख्या का दूसरी संख्या से संबंध ज्ञात कीजिए जो तीसरी संख्या का चौथी संख्या से है। तो गौर से देखो, यहां पर देखो अठारह का संबंध अगर तीस से है दोस्त, तो हमें ज्ञात करना है छत्तीस का संबंध किससे होगा, छत्तीस का संबंध किससे होगा ये बताना है। तो गौर से देखो इसका लॉजिक क्या है भैया, मैं इस अठारह का करूंगा डबल, क्या करूंगा इस अठारह के, इस लॉजिक की बात कर रहा हूं, अठारह का करूंगा डबल और माइनस में कर दूंगा सिक्स, तो अठारह दूनी छत्तीस और छत्तीस में से छह जाएगा तो कितना बचेगा, तीस बचेगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, उसी प्रकार यहाँ पर लॉजिक लगाएंगे, मतलब छत्तीस का डबल, भैया हम क्या करेंगे यहाँ पर छत्तीस का करेंगे डबल, छत्तीस का दो गुना और माइनस का छः, छत्तीस दूनी होता है सर बहत्तर, छत्तीस दूनी बहत्तर में जाएगा छः तो कितना बचेगा भैया छाछठ बचेगा, छाछठ बचेगा तो कहीं पर दे रखा है क्या छाछठ, देखो छाछठ विकल्प नंबर डी में है, विकल्प नंबर डी हम सभी का सही उत्तर हो जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले प्रश्न में आ जाओ। अगला प्रश्न बोला है क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित प्रश्न में तीन शब्द एक जैसे हैं जबकि एक विषम है, विषम को ज्ञात कीजिए। बोला है सर महानदी, कावेरी, नर्मदा और कृष्णा, इनमें से विषम क्या होगा? तो गौर से समझो प्यारे दोस्तों, गौर से समझना है। यहाँ पर कुछ नदियां गिरती हैं बंगाल की खाड़ी में, कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में, ऐसे समझो कुछ नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं जबकि कुछ गिरती हैं कहाँ पर? अरब सागर में। तो बताओ ऐसी कितनी नदियां हैं जो कहाँ पर अरब सागर में गिरती हैं? तो बोलेंगे विकल्प के अनुसार विकल्प नंबर सी एकमात्र ऐसा है जो कहाँ पर गिरती हैं? अरब सागर में, यानी कि नर्मदा नदी। कृष्णा बंगाल की खाड़ी, कावेरी बंगाल की खाड़ी, महानदी बंगाल की खाड़ी, तीनों के तीनों उत्तर बनेंगे आपके, ठीक है। ये कहां पर? बंगाल की खाड़ी में। जबकि विषम क्या होगा? जो अरब सागर में गिरेगी। अरब सागर में कौन गिरेगी? वैसे तो कई सारी गिरती हैं, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन गिरेगी नर्मदा, और नर्मदा ही इसका सही उत्तर बनेगा, विकल्प नंबर सी। अगले प्रश्न में आइए साथियों, यहां पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर तेरह एक महत्वपूर्ण प्रश्न दे रखा है। साथियों आप सभी को इस प्रश्न का उत्तर बताना है, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। देखो साथियों गौर से इस प्रश्न को देखो, बोला गया है बच्चों की एक पंक्ति में जॉर्ज बाईं ओर से पांचवें स्थान पर है और पीटर दाएं ओर से बारहवें स्थान पर है। यदि पीटर जॉर्ज की ओर तीन स्थान बढ़ता है तो वह बाएं छोर से दसवां हो जाता है। पंक्ति में कुल कितने बच्चे हैं? एक अच्छा प्रश्न है प्यारे दोस्तों रैंकिंग ऑर्डर का, और रैंकिंग ऑर्डर को हम अच्छे तरीके से समझेंगे। सबसे पहले तो समझना होगा, यहां पर जहां मैंने लिखा ये दाएं दिशा होती है और यहां पर मैंने जो लिखा ये हमारी बाएं दिशा होती है। यानी कि जो स्क्रीन आप दे देख रहे हैं, आपका सीधा हाथ दाएं दिशा, उल्टा हाथ बाएं दिशा, बस ऐसे ही देखते रहो जैसे मोबाइल पकड़ा है, ठीक है। अब पेन उठा लो, जल्दी से सॉल्व करने लगो। क्या करना है? कह रहा है कि पंक्ति में जॉर्ज बाईं ओर से, बाईं ओर से कौन से स्थान पर है? पांचवें स्थान पर। तो मैं बाईं से शुरू करूंगा ना, आप बोलेंगे हाँ सर। और बाएं से जो जॉर्ज है वो कौन से स्थान पर है? सर जे फॉर जॉर्ज को बनाएंगे पांचवें स्थान पर, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। इसके बाद साथियों उसने बोला है, क्या बोला है? इतना सा बोला है कि पीटर दाएं छोर से बारहवें स्थान पर है। जो पीटर नाम का शख्स है, जो पी फॉर पीटर नाम का शख्स है, ये दाएं छोर, सॉरी कहां से बोला है? दाएं छोर से बारहवें पर है, ठीक है, ये बाएं दाएं छोर से बारहवें पर हो जाएगा। तो जॉर्ज और पीटर की मैंने कंडीशन बना दी। साथियों बोला है यदि पीटर जॉर्ज की ओर तीन स्थान बढ़ता है, जॉर्ज की ओर कितने स्थान बढ़ रहा है, गौर से समझते रहना है। जॉर्ज की ओर तीन स्थान, यानी कि एक स्थान, दो स्थान, तीन स्थान। अगर पीटर जॉर्ज की तरफ, जॉर्ज की तरफ कितने स्थान बढ़ता है भैया? तीन स्थान बढ़ता है। तीन स्थान बढ़ता है तो वह बाएं छोर से दसवां हो जाता है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो पीटर है वो बाएं छोर से कितना हो जाता है? तो आप बोलेंगे सर बाएं छोर से ये कितना हो जाता है? पी फोर पी डैश कर देते हैं, पीटर दसवां हो जाता है। तो साथियों मुझे ये बताओ पंक्ति में कुल कितने बच्चे हैं, बता सकते हो आप लोग? अभी मुझे क्या करना है, अभी मुझे करना है इस पांच को अगर मैं भूल जाऊं, क्यों? क्योंकि मुझे पता है साथियों, मुझे पता है, क्या पता है कि सर पीटर की एक तरफ से जो कंडीशन है वो कितनी आ गई भैया? बारह और दो चौदह। देखो गौर से देखो, गौर से समझो कहां पर मैं बात कर रहा हूं। मैं बात यहां से कर रहा हूं। पीटर मुझे पता था दाएं छोर से कितने पर था? बारहवें पर। लेकिन बारहवें स्थान के बाद वो कहां पहुंचा? तेरह, तेरह के बाद चौदह, चौदह के बाद पंद्रह। तो साथियों अगर एक तरफ से पीटर की पोजीशन यहां से हमें पता चली है पंद्रह है, ये पंद्रह आ रही है हमारी इस दिशा से, और दूसरी दिशा से पता चल रही है दस, तो टोटल व्यक्ति बता सकते हो भैया एक ही पीटर है, दोनों दिशाओं से कंडीशन दे रखी है, तो क्या लगाएंगे? लेफ्ट प्लस राइट माइनस में वन।
देखो जोड़ो, दस प्लस में पंद्रह, पच्चीस होता है, कितना पच्चीस, एक घटाओगे कितना चौबीस। तो पंक्ति में कुल कितने बच्चे आएँगे सर? चौबीस बच्चे आएँगे। विकल्प नंबर एक सही उत्तर होगा, इस बात को याद रखेंगे। कितने लड़के हैं पंक्ति में? चौबीस लड़के हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। देखो साथियों गौर से देखो, यदि किसी को समझ में नहीं आया एक बार जल्दी से देख लो। पहली कंडीशन दे रखी थी जॉर्ज बाईं ओर से पाँचवें स्थान पर है, तो मैंने क्या किया था, जॉर्ज को पाँचवें स्थान पर बनाया था, कहां से? बाईं ओर से। उसके बाद दाईं ओर से जो पीटर था वो बारहवें स्थान पर था। इसके बाद उसने क्या बोला था, जो पीटर है वो जॉर्ज की तरफ अगर तीन स्थान बढ़ता है, तो मैंने कहा पहला स्थान, दूसरा स्थान और तीसरा स्थान बढ़ा दिया। कह रहा है वह जो बाएं छोर से है, जो हमारा पीटर, अगर पहले तो दाएं छोर से बारहवां था, उसके बाद तीन स्थान जैसे ही वो जॉर्ज की तरफ बढ़ा, वो बाएं छोर से कितना हो गया, दसवां हो गया। तो भैया मैंने कहा बारह पर था, तीन स्थान बढ़ा, पंद्रह हो गया, और पंद्रह में से दोस्तों एक तरफ से दस कंडीशन, एक तरफ से पंद्रह, दोनों पता चल गई एक ही व्यक्ति की। तो क्या लगाते हैं, left plus right minus one is equal to आएगा ट्वेंटी फोर स्टूडेंट आपके पंक्ति में है, विकल्प नंबर ए। अगले प्रश्न में आ जाइए। यहाँ पर ब्लड रिलेशन का कोडिंग का क्वेश्चन है, अच्छा सा प्रश्न है, बताएँगे। कह रहा है ए प्लस बी का अर्थ ए बी की बहन है, ए माइनस बी का अर्थ ए बी की पुत्री है, ए क्रॉस बी का अर्थ ए बी का भाई है, ए डिवाइड बी का अर्थ क्या है, ए बी का पति है। यानी कि हमेशा आगे वाला ही व्यक्ति कहीं ना कहीं पीछे वाले का कुछ ना कुछ बन रहा है, तो हमें क्या करना है, बना देना है। चलिए बनाते हैं। U plus sorry V plus U बोला गया है आगे वाली पीछे वाली की बहन है, तो मैं क्या करूंगा, ये जो वी है इस वी को बहन बनाऊंगा, आगे वाली वी को बहन बनाऊंगा पीछे वाले यू की, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अभी हमें यू का कोई जेंडर पता नहीं है, ठीक है, इस बात को भी याद रखेंगे। तो आगे वाली मैंने बहन बनाई पीछे वाले की, ठीक है, पीछे वाले की, सॉरी आगे वाली बहन बनाई पीछे वाले यू की। आगे बोला है क्रॉस, क्रॉस का मतलब क्या है, आगे हमारा दे रखा है यू और क्रॉस पीछे दे रखा है क्यू, तो क्रॉस का मतलब था आगे वाला पीछे वाले का भाई है। तो भैया ये यू, जो यू है, ये जो हमारा यू है, ये किसका भाई है, पीछे वाले क्यू का भाई है। तो ये तीनों आपस में भाई बहन हो गए। अब माइनस का मतलब है आगे वाली पीछे वाली की पुत्री है, तो आगे वाली ये जो क्यू है ये पुत्री है किसकी, पीछे वाले टी की, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। ये पुत्री हो जाएगी पीछे वाले टी की। अब डिवाइड का मतलब दे रखा था आगे वाला पीछे वाले का पति है, तो ये इन दोनों के बीच में डिवाइड है, तो आगे कौन आ रहा है भाई, टी आ रहा है, तो टी पति हो जाएगा, क्या हो जाएगा, टी पति हो जाएगा किसका, साथियों याद रखेंगे पीछे वाले किसका, तो देखो कौन दे रखा है, आप बोलेंगे are they रखा है, तो टी पति हो जाएगा आर का। इनकी शादी करवा दो तो आर क्या हो जाएगी, पत्नी। फिर प्लस आया है, प्लस का मतलब है आगे वाली पीछे वाले की बहन है, तो आगे वाली कौन, आर. यहां पर गौर से देखो आर बहन है किसकी, पीछे वाले पी की, तो मैंने पी की बहन बना दी। उसके बाद क्रॉस का मतलब है आगे वाला पीछे वाले का भाई है, तो दोस्तों यहां पर आगे वाला ये भाई हो जाएगा किसका, पीछे वाले एस का, ठीक है, इस बात को भी याद रखेंगे, इस बात को भी आप लोग याद रखेंगे। तो हो गया यहां पर उसने पूछा है जो पी है वी से किस प्रकार संबंधित है, किससे, वी से, से लगा है वी के साथ, पी कहां पर है दादा, ये रहा। वी क्या बोलेगा, वी एक क्या है, एक लड़की है, गौर से देखो वी एक लड़की है, और ये लड़की कहेगी मेरे पापा मेरी मम्मी और मेरी मम्मी का जो भाई होगा साथियों, जो मम्मी का भाई होता है क्या होता है? मामा होता है। और मम्मी का जो भाई होता है मामा होता है, विकल्प नंबर तीन में दिया गया है। यही साथियों हमारा सही उत्तर हो जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है साथियों आपके एग्जाम के लिए, इसको आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न में आ जाते हैं। अगला प्रश्न पंद्रह नंबर का है। बोला गया है निम्नलिखित प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्न में शब्दों को सार्थक क्रम में विस्तृत कीजिए। यहां पर शब्द हमें कहां पर करने हैं? सार्थक क्रम में। तो इनमें से सबसे पहले क्या आएगा बताओ। कह रहा है देश है, फिर फर्नीचर है, वन है, लकड़ी है, पेड़ है। तो सबसे पहले जो आना चाहिए वो साथियों हमारा देश आना चाहिए। क्या आना चाहिए? देश। देश पहले आएगा तो विकल्प नंबर एक से शुरुआत होगी। तो देखो ये दो विकल्प तो उड़ा दो, गलत हो गए। इसके बाद आगे चेक करो, फिर क्या आएगा भैया? देश में क्या होगा? देश का एक प्रॉपर एरिया होगा, उस प्रॉपर एरिया में क्या होगा? वन लगे होंगे, यानी कि क्या लगे होंगे? जंगल कह सकते हैं जिन्हें हम वन, ठीक है। यहाँ पर वन बना देंगे। वन के बाद वन के अंदर ही तो पेड़ लगते हैं। आप बोलेंगे हाँ सर वन के अंदर पेड़ लगते हैं। तो एक के बाद तीन, तीन के बाद पांच, तो यहाँ पर हम लगा देंगे पेड़ को। एक तीन पांच कहाँ पर है? देखो ये तो गलत हो गया, आपका ए नंबर का सही है। एक तीन पांच, उसके बाद चार में क्या दे रखा है? लकड़ी। पेड़ से निकालेंगे लकड़ी और लकड़ी से क्या करेंगे? फर्नीचर बनाएंगे, मतलब दो नंबर का अंत में आएगा, ठीक है। दो नंबर का अंत में आएगा फर्नीचर, इस तरह से बन जाएगा। क्या होगा? एक तीन पांच चार दो, एक तीन पांच चार दो, विकल्प नंबर एक सही है। अगले प्रश्न में आ जाओ। अगला प्रश्न साथियों हमारे पास क्वेश्चन नंबर सोलह है। क्वेश्चन नंबर सोलह को देखेंगे साथियों, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है कुछ तस्वीरें फ्रेम हैं। चलिए कथन निष्कर्ष को बनाते हैं आरेख के माध्यम से। कुछ तस्वीरें, तो मैंने कहा कुछ टी फोर जो तस्वीरें हैं, जो टी फोर तस्वीर हैं, इनका कुछ पार्ट क्या है? एफ फोर फ्रेम है। बस इतनी बात याद रखना है। इतना इतना सा ये जो पार्ट है तस्वीर का, ये क्या है? एफ फोर फ्रेम है। इसके बाद देखो आगे बोला है कुछ फ्रेम मूर्तियां हैं, तो मैंने कहा इतना इतना सा जो फ्रेम का पार्ट है, ये वाला, ये वाला जो फ्रेम का पार्ट है, ये क्या हो जाएगा? एम फोर मूर्तियां हो जाएगा। इसके बाद उसने आगे बोल दिया है साथियों सभी मूर्तियां पर्दे हैं, तो जितनी भी मूर्तियां हैं वो क्या हैं? सारी की सारी पी फोर पर्दे के अंतर्गत आ जाएंगी, ठीक है। इस तरह के आरेख बन जाएंगे हमारे। निष्कर्ष को पढ़ते हैं। निष्कर्ष में बोला है कुछ पर्दे तस्वीरें हैं, कुछ पर्दे कहां पर हैं भैया? पर्दे पी फोर पर्दे रेड कलर से, टी फोर तस्वीर यहाँ पर पर्पल कलर से, तो क्या बन रहे हैं? जल्दी से बनाओ। ये क्या बैगनी कलर वाले बन रहे हैं? ये बैगनी नहीं है, ये कौन सा कलर है? पी फोर पर्दे, ये कैसे कलर में है? जल्दी से बताओ कौन सा कलर है ये, इसका कलर का नाम बताओ यार, मैं तो भूल गया यार, ठीक है। क्या पी का पी फोर पर्दे का संबंध टी फोर कहीं पर तस्वीर से बन रहा है? नहीं बन रहा है। हो सकता है बन जाए, हो सकता है ना बने, हमें कोई मतलब नहीं है, गलत कर दो, ठीक है। सीधा गलत करते हैं क्योंकि हमें एग्जैक्टली पता नहीं चलता है बन पा रहा है या नहीं बन पा रहा है। आगे देखो कह रहा है कुछ फर, एक मिनट, कुछ पर्दे फ्रेम हैं, क्या कुछ पी फोर पर्दे का संबंध एफ फोर फ्रेम से है? आप बोलेंगे हाँ सर, एम फोर यहां पर जो मूर्तियां थी उनका संबंध अगर फ्रेम से था तो पी फोर पर्दे का संबंध भी किससे हो जाएगा? फ्रेम से हो जाएगा, यानी कि दूसरा वाला सही है।
अगर कह रहा है कुछ मूर्तियां फ्रेम है, क्या कुछ एम फोर मूर्तियां एफ फोर फ्रेम है? हाँ दादा ये तो बन ही रही है, अभी तो बता के आए हैं, कुछ मूर्तियां भी फ्रेम है, मतलब ये वाला भी सही है। तो बोलेंगे केवल सेकंड, केवल सेकंड और थर्ड निष्कर्ष अनुसरण करता है, सेकंड और थर्ड अनुसरण करता है। तो साथियों हम विकल्प नंबर बी को लगाएंगे। किसको? गौर से देख लो, विकल्प नंबर बी में only second and third conclusion are right, यही आपका सही जवाब है। चलिए अगले प्रश्न में बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न प्यारे दोस्तों सत्रह नंबर का क्वेश्चन है। गौर से देखो दोस्तों, इस प्रश्न को देखते ही नजर लगनी चाहिए। नजर किससे लगेगी अभी बताते हैं कैसे लगेगी, गौर से देखो साथियों। ए नंबर का विकल्प, बी नंबर का विकल्प, सी नंबर का और डी नंबर का। इसके बाद हमें ज्ञात करना है अगली आकृति, यानी कि ई नंबर ज्ञात करनी है साथियों। ई नंबर, ई नंबर ज्ञात करनी है। उसके लिए सबसे पहले तो हमें एक डब्बा चाहिए। क्या चाहिए? डब्बा। इसी डब्बे में बंद कर लेंगे भाई। क्या कर लेंगे? ये जो हमें आकृति मिलेगी अगली बारी इसी में बंद कर लेंगे। तो सबसे पहले मुझे बताओ, अगर गौर से देख लो इस डॉट को, इस डॉट को देख लो, ये अपनी दिशा हर बार में चेंज कर रहा है। ये जो डॉट दे रखा है ये हर बार में अपनी क्या कर रहा है साथियों, दिशा चेंज कर रहा है। बस यही तो करना है, इसी की दिशा तो चेंज करवानी है। पहले दोस्तों ये कॉर्नर पर था, इस कॉर्नर को कह सकते हैं पूर्व। उसके बाद कहां पर आ गया? दक्षिण में। उसके बाद आ गया पश्चिम में। अब की बार चला गया फिर यहाँ पर कहाँ पे? नॉर्थ में। तो अगली बार कहाँ में होगा? पूर्व में होना चाहिए। यानी कि जो डार्क सर्कल होगा, जो डार्क सर्कल होगा वो कहाँ पर होगा? गौर से देखो, वो जो हमारा डार्क सर्कल होगा, वो जो डार्क सर्कल ये कहाँ पर हो जाएगा? याद रखेंगे साथियों, एक मिनट, ये जो डार्क सर्कल होगा ये हमारा कहाँ पर हो जाएगा? ये हो जाएगा इस कॉर्नर में। इस कॉर्नर को क्या कहते हैं? एक बार फिर से पूर्व वाले में। तो देखो डार्क सर्कल के अनुसार देखें ये गलत है, ये भी गलत है, नीचे है, ये भी गलत है। अब बच रहे हैं दो नंबर का और पांच नंबर का। इसके बाद अब आपको कुछ लाइनें देखनी है, जहां पर मैं दिखवाने की कोशिश करूं बस वो लाइनें देखनी है। गौर से देखिए साथियों, यहां पर पहली वाली ए नंबर में, ए नंबर में देखो ये आकृति जो है इसकी जो लाइनों की दिशा ये पश्चिम की ओर जा रही है। कहां पर? पश्चिम की ओर। उसके बाद फिर से ये दिशा कहां पर गई है? उत्तर की ओर चली गई है। इसके बाद इन्हीं लाइनों की दिशा अब की बार में पूर्व की ओर है। फिर दोस्तों हमारी ये दिशा है दक्षिण की ओर आ चुकी है। तो कहने का मतलब है, कहने का मतलब बस इतना सा है साथियों, ये जो दिशा होगी ये कहां पर होनी चाहिए? ये लाइनों की दिशा इस सर्कल में अगर देखो पहले पश्चिम थी, फिर उत्तर गई, फिर पूर्व गई, फिर दक्षिण गई, तो अगली बार में फिर कहां पर होगी? फिर से भैया पश्चिम होगी, फिर से पश्चिम होगी। ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। देखो ये तो कॉर्नर ने अपना चेंज कर दिया, ये तो कॉर्नर ही चेंज कर दिया ऊपर वाला, क्यों? चूंकि दूसरे दिशा में होना चाहिए था इस कॉर्नर पर, तो ये गलत हो गया। अब जो उत्तर आएगा वो साथियों विकल्प नंबर बी आएगा। ठीक है, क्या आएगा? विकल्प नंबर बी कह सकते हैं, या हमें दे रखा है दो नंबर का विकल्प। ठीक है, यही हमारा सही उत्तर बनेगा, इस बात को याद रखेंगे। आप या तो डॉट से पता कर लो, उसके बाद ये जो आकृति ये कट लगे थे, ये वाले कट, यहाँ पर जो ए बी सी डी में जो हमने कट लगाए, इन कटों से पता कर लो। पहला पश्चिम, दूसरा उत्तर, तीसरा पूर्व, चौथा दक्षिण और अगली बार से फिर से पश्चिम, तो उत्तर तो आएगा विकल्प नंबर दो। ठीक है, अगले प्रश्न में आ जाओ। अगला प्रश्न साथियों क्वेश्चन नंबर अठारह, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है।
बोला गया है दोस्तों कागज, स्टेशनरी और स्याही, इनके बीच का सही वेन आरेख क्या होगा? तो सबसे पहले हम दोस्तों एक आरेख बनाएंगे जो हमारा स्टेशनरी को दर्शाएगा। किसको? स्टेशनरी को दर्शाएगा, इस बात को याद रखेंगे। तो एक हो जाएगा हमारा स्टेशनरी के लिए। भैया स्टेशनरी का मतलब क्या होता है? पढ़ने लिखने वाले सामान। तो उसमें आपका कागज आता है? हाँ सर आता है। तो यहाँ पर हम पी फोर पेपर बना देंगे। क्या सर स्याही आती है? हाँ सर स्याही भी आती है, यानी आई फोर इंक बना देंगे। क्या कागज पेपर, सॉरी पेपर और स्याही का आपस में संबंध है? भैया ना तो पेपर स्याही होते हैं ना ही स्याही पेपर होते हैं। वो बात अलग है कि स्याही के माध्यम से पेपर पर लिखते हैं, ये बात अलग हो जाएगी भाई। ये आप, आप सोच रहे हैं ना जो सी नंबर का, ये गलत हो जाएगा। आपका उत्तर जो बनेगा वो विकल्प नंबर बी बनेगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। विकल्प नंबर बी साथियों हमारा सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न 19 नंबर का, गौर से देखो। बोला है कानून के छात्र, विज्ञान के छात्र और पुरुष। विज्ञान के छात्र, कानून के छात्र और पुरुष, इनमें से बताओ क्या होगा। तो साथियों मेरी बात को समझो। सबसे पहले तो मैं एक आरेख बनाऊंगा, एक आरेख बनाऊंगा जो आरेख हमारा डिनोट करेगा कानून के छात्र, यानी कि हम सी ए लिख सकते हैं। जल्दी से बताओ, कानून के स्टूडेंट कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? कानून, कानून क्या कर सकते हैं, का लिख सकते हैं, ठीक है, कानून के छात्र हो गए। इसके बाद हम बनाएंगे साथियों इसमें से दूसरा आरेख पुरुष के लिए। किसके लिए? पुरुष के लिए, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। ये दूसरा जो आरेख बनेगा ये हमारा पुरुष के लिए बनेगा। अब आप बोलेंगे सर पुरुष के अंदर भी तो कानून के छात्र रख सकते थे। भाई सारे के सारे पुरुष थोड़ी ना होते हैं सारे कानून के छात्र, कुछ महिलाएं भी तो होती है अपनी कानून की छात्राएं। कई ऐसी महिलाएं हैं जो हमारे कानून के लिए लड़ाई लड़ती हैं। तो कानून के जो छात्र हैं उनमें से कुछ पार्ट पुरुष का हो जाएगा। उसके बाद, उसके बाद गौर से समझो, उसके बाद यहां पर देखो एक आरेख आएगा जो हमारा दर्शाएगा विज्ञान के छात्र को। किसको दर्शाएगा साथियों? विज्ञान के छात्र को। तो इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो विज्ञान के छात्र में कुछ पुरुष हो जाएंगे, कुछ अन्य लोग भी हो जाएंगे, तो हमने ये अन्य लोगों के लिए छोड़ दिया, कानून में भी ये अन्य के लिए छोड़ दिया, और कुछ पुरुष भी मैंने खाली छोड़े हैं। ये क्यों छोड़े हैं? क्योंकि सारे ही पुरुष थोड़ी ना होते हैं कानून के छात्र और विज्ञान के छात्र। तो इसी तरह का आरेख बनेगा जिसमें से तीन आकृतियां अलग अलग कट करेंगी, और अलग अलग कट करने की बात आएगी तो गौर से देख लो साथियों, ये हमारा विकल्प नंबर है डी। कौन सा विकल्प नंबर डी है? डी आप लोगों का सही जवाब बनेगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। जिसमें आपकी क्रॉस करती हुई एक आकृति, उसमें दो क्रॉस करती हुई आकृतियां दे रखी हैं, यही इसका सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। एक प्यारा सा क्वेश्चन है श्रृंखला का। देखो कह रहा है निम्नलिखित प्रश्न में संख्या श्रृंखला को पूरा कीजिए। सबसे पहले दो लिखा है, दो के बाद पंद्रह लिखा है, पंद्रह के बाद साथियों इकतालीस लिखा है, इकतालीस के बाद अस्सी लिखा है, अस्सी के बाद है क्वेश्चन मार्क। बताओ क्या आएगा?
तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें अंतर देखेंगे, ठीक है। अंतर देखेंगे तो तेरह का अंतर है, और अंतर देखने जाएंगे तो दोस्तों तेरह दूनी छब्बीस का अंतर है, और अंतर देखने जाएंगे तो चालीस दूनी अस्सी यानी कि उनतालीस का अंतर है। तो अगला तो पता चल ही जाएगा कि सर बावन का होना चाहिए। अब आप बोलेंगे कि क्यों बावन का क्यों होगा, क्योंकि भैया तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौके बावन, तो बावन का ही होगा ना। तो आठ पाँच तेरह यानी अस्सी में जैसे ही आप लोग बावन जोड़ोगे तो प्यारे दोस्तों दो पाँच तेरह यहाँ पर एक सौ बत्तीस, इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर जो संख्या आएगी वो होगी एक सौ बत्तीस। एक सौ बत्तीस दे रखी है विकल्प नंबर डी में।